जिस कानून को बैंड बाजे के साथ ले आई उसी कानून ने फजहत कराई एक ही दिन में फूलने लगे मोधी सरकार के हाथ पाव अचानक पीएम मोधी ने अपने ही मंत्रियों की लगाई क्लास फिर कानून हुआ वापस ट्रक ड्राइवर्स ने दिन में दिखाए तारे तो फोरन बीजेपी को सताने लगी वोटों के चिंता एक साथ बीस लाग ट्रक ड्राइवर्स ने जब किया हरताल तो एलान से मचा हाहकार आसमान चुने लगे पेट्रोल डीजल के दाम चाना क्या मत्रिया भी समझ नहीं पाए जैसे क्रशी कानून लेकर आई और वापस करना पड़ा जैसे सीए और अनारसी लेकर आई वापस करना पड़ा ठीक उसी तरह यूटर्ण सरकार को हेट अन रण कानून पर भी यूटर्न लेना पड़ा सरकार ने ऐसा क्यों किया और हेट अन रण कानून में ऐसा क्या है जसकी वजह से ट्रक ड्राइवर्स को ये दिन देखना पड़ा ये समझने से पहले जरा बड़ा अपडेट जान लीजे खबरे कि सरकार ने ट्रक काउनरस असोसेशन और दूसरे संगटनों से मुलाकात करने के बाद फैसला कर लिया कि वो जल्दी हेट अंड रंड कानून वापस ले सकती है अगर ऐसा हुआ तो मोदी सरकार की ये बड़ी हार होगी आकर हेट अंड रं केस में ऐसा क्या बदला जसने पूरे देश में हाहकार की नौबत आ गई पेट्रॉल पंपर तिल खत्म हो गया बाजारों में सबजियों के कीमते आस्मान चूने लगी लोगों को खाने पीने की चीज़े दोगुनी कीमत पर मिलने लगी दिली से लेकर पंजाब तक, हर्याना से लेकर हिमाचल तक और यूपी से लेकर एंपी तक, मंडियों में कारोबार ठप पड़ गया दरसल ट्रक ड्राइवर्स को परुशानी सरकार के कानून से नहीं थी बस इस बात से थी किस सरकार ने जान बुचकर उन्हें टागेट किया हिट अन ड्रंग के मामले सणक दुर घटना से जुड़े होते हैं हिट अन ड्रंग का मतलब होता है तेज और लापरवाही से गाड़ी चुलाने के चलते किसी व्यक्ती या किसी की संपत्ति को नुकसान पहुचाना और फिर भाग जाना ऐसे में सबूतों और गवाहों के अभाव के कारण दोश्यों को पकड़ना और सजा देना बहुत मुश्किल हो जाता है जिस नियम को लेकर देश फर में बवाल मचा हुआ है वो हाली में संसत से पारित तीन नए कानून का हिस्सा है दरसल भारतिय न्याय सही था यानि कि BNS की धारा 104 में हिटन रन का जिक्र किया गया ये धाराला परवाही से मौत का कारण के लिए कठोर सजा का प्रावधान करती है आरोपे की कई जगहों पर ट्रदर्शन को दबाने की कोशिश की गई जान बुचकर ट्रक ड्राइवर्स को धमकाया गया लेकिन वो डरने वाले नहीं थे ट्रक ड्राइवर्स ने अपना प्रदर्शन जारी रखा अब तो कॉंगरस ने भी खुले तोर पर ट्रक ड्राइवर्स को पूरा समर्थन दे दिया अकलेश यादों ने तो ट्रक ड्राइवर्स के पावध होये और साफ कर दिया कि जब तक न्याए नहीं मिल जाता तब तक हक की लड़ाई जारी रहेगी आपको बता दे कि जो नया कानून सरकार की तरफ से बनाया गया उसके मताबिक अगर कोई ड्रावर आक्सिडन्ट करता है और वहां से भाग जाता है और किसी की मौत हो जाती है तो उस पर करीब साथ लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है और साथी साथ दस साल की सजा का भी प्रावधान किया गया है इसलिए हिटन रॉन खानून सीधे तोर पर लोगों के निशाने पर आ गया ड्रावर्स का ये कहना है कि कभी भी वो जान बूचकर आक्सिडेंट थोड़े ही न करते हैं हाथसा हो जाता है लेकिन इसके लिए इतनी बड़ी सजा मिलना बहुत खलत है उनका तर्क ये है कि कभी भी वो नहीं चाहते किसी भी चोटल आदमी को छोड़ कर भाग जाए लेकिन अगर वहाँ पर उखते हैं तो उनकी जान को भी खत्रा हो सकता है उन्हें मॉब लिंचिंग का शिकार होना पड़ सकता है जो इसकी वजह से उन्हें मजबूरी में वहाँ से भागना पड़ता है लेकिन अगर कोई भी ड्राइवर ऐसा करता है तो उसे 10 साल तक की जेल हो सकती है और 7 लग का जुर्माना लग देना पड़ सकता है अब सवाल यही उठ रहा है क्या के जो ड्राइवर 15,020,000 रुपई की नौकरी करेगा वो मुश्किल से अपने परिवार का पेट पालेगा कि वो जुर्माना भरेगा ट्रॉक ड्राइवर का तरक कहीं से गलत नहीं लगता जैसे मान लीजे कि कई बार कोहरे और दूसरी वजहों से अक्सिडेंट हो जाया करते हैं जिसमें ट्रॉक ड्राइवर की कोई गलती नहीं होती लेकिन अब जब नया कानून बन गया तो इसकी वजह से उन्हें दोशी ना होते हुए भी सजा भुगतनी पढ़ सकती है यही वजह है कि अब खुले तोर पर ड्राइवर इसका विरोत कर रही है चारों तरफ इस कानून को लेकर बवाल मचा हुआ है ट्रॉक ड्राइवर यही मांग कर रहें कि जल्द से जल्द कानून को वापस लिया जाए नहीं तोन की हड़ताल और ज्यादा बढ़ेगी खैर आप ही बताईए सरकार इस कानून को लेकर गलत कर रही है या सही हमें कॉमेंट बॉक्स में अपनी राए बताईएगा